हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट और यूजफुल टॉपिक के बारे में। आज हम बात करेंगे कुछ टिप्स जिससे आप अपने cholesterol लेवल्स को कम कर सकते हैं। cholesterol एक काफ़ी कॉमन प्रॉब्लम है, काफ़ी लोग cholesterol की बीमारी से पीड़ित रहते हैं। किसी का एचडीएल कम है, किसी का एलडीएल ज़्यादा है, किसी का ट्राइग्लिसराइड ज़्यादा है। लोग इससे परेशान रहते हैं। आए दिन ज़्यादातर लोग जो हमें मैसेज करते हैं उसमें एटलीस्ट ट्वेंटी थर्टी परसेंट messages जो डेली हमें आते हैं वो cholesterol संबंधित ही होते हैं। लोग अपनी लिपिड वैल्यू से परेशान रहते हैं। दवाएं ज़्यादातर लोग नहीं लेना चाहते हैं। दवाई ऑब्वियसली स्टैटिन जो मेडिसिन है वो काफ़ी ज़्यादा सेफ़ है, काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स अवेलेबल है और कितने भी high cholesterol वैल्यूज़ हो ये आपको गारंटेड रिजल्ट्स देते हैं कि ऑब्वियसली अगर 400-500 से ज़्यादा एलडीएल हो तो बहुत मुश्किल है कि उसको कंट्रोल करना। 400-500 cholesterol की नहीं, एलडीएल की बात कर रहा हूँ। पर अगर रीजनेबल रेंज में इवन 200, 250, 300 तक भी एलडीएल है तो भी ज़्यादातर केस में आप cholesterol रिड्यूसिंग मेडिसिन से उसको कम कर सकते हो और टारगेट लेवल जो एलडीएल का है उसके हिसाब से आप उसको ला सकते हो। ज़्यादातर स्टडीज़ ये शो करती है कि एलडीएल लेवल्स को टारगेट करना ज़्यादा सेंसिबल है, ज़्यादा यूज़फुल है और लॉन्ग टर्म उसके रिजल्ट्स ही ज़्यादा अच्छे हैं। बाकी ट्राइग्लिसराइड्स और एचडीएल से थोड़ा फ़र्क ज़रूर पड़ता है, पर डाइटरी के हिसाब से उसको ज़्यादा टारगेट करना या मेडिसिन के हिसाब से उसको ज़्यादा टारगेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। फिर भी अगर आप diet उस हिसाब से ले तो चलेगा, पर मेडिसिन को सबसे ज़्यादा एलडीएल पर ही फोकस करना चाहिए। पर प्रॉब्लम बस ये है कि एक बार मेडिसिन ज़्यादातर चालू होती है तो लाइफ टाइम लेनी पड़ती है। ऐसा इसलिए नहीं है क्योंकि मेडिसिन खाने से आदत पड़ जाती है, ऐसा इसलिए नहीं है कि मेडिसिन आपके मेटाबॉलिज्म को सप्रेस करके परमानेंटली ख़राब कर देगा और आपको मेडिसिन इससे लिए आप डिपेंडेंट हो जाओगे, वैसा नहीं है। पर ज़्यादातर लोग जिनका cholesterol वैल्यूज़ कट ऑफ से बहुत ज़्यादा ऊपर है और जो lifestyle मॉडिफिकेशन को नहीं मेंटेन कर पाते तो उनको फिर मेडिसिन लेना ही पड़ता है। ज़्यादातर लोगों को मैं छः महीने का एटलीस्ट एक ट्रायल देता हूँ कि सिक्स मंथ्स तक आप ट्राई करो cholesterol का, अगर आप कम कर सको तो अच्छी बात है, अगर आप नहीं कम कर सको तो मेडिसिन तो है ही ऑब्वियसली। लेकिन मेडिसिन एक बार चालू होती है तो 80-90% केसेस में वो लंबे समय तक लेनी पड़ती है। लोग बंद कर दे अपनी इच्छा से तो अलग बात है, पर ऑब्वियसली जब भी आप बंद करोगे तो उसके अगले दिन या 2-3 दिन में आपका cholesterol लेवल्स पहले जितना था वैसा ही हो जाएगा, क्योंकि मेडिसिन इस बीमारी को क्योर नहीं करती है। कोई भी पैथी की मेडिसिन इसको क्योर नहीं कर सकती, कोई भी diet भी इसको क्योर नहीं कर सकता है। सब चीज़ों से कंट्रोल हो सकता है। क्योर और कंट्रोल में फ़र्क है। क्योर का मतलब यह है कि आपने थोड़े दिन उस चीज़ को किया और उसके बाद वो प्रॉब्लम हमेशा के लिए चलेगी और दोबारा आपको दवा की या diet की कभी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन कंट्रोल का मतलब है कि जब तक आप उसको मेंटेन करोगे तब तक वो कंट्रोल रहेगा। जैसे मेडिसिन आप रेगुलर लेते रहोगे तो cholesterol कम रहेगा, जहां आप मेडिसिन वापस बंद कर दोगे फिर से वो बढ़ जाएगा। तो कंट्रोल कर सकते हैं आप diet एक्सरसाइज से, क्योर नहीं कर सकते। तो इसलिए आज बात करेंगे कौन-कौन सी चीज़ों से आप इसे कंट्रोल कर सकते हैं दवा के बगैर। इसमें पहला टिप है कि आप सोल्यूबल फाइबर्स ज़्यादा लीजिए। फाइबर्स साग सब्जियों में बहुत अच्छा होता है। जितना भी हाई फाइबर कंटेंट प्रोडक्ट लेंगे ये आपके जो बाइल बेसिकली cholesterol को ऑब्जॉर्ब करने का काम करता है पेट में, तो ये बाइल्स के साथ बाइंड कर जाते हैं सॉल्यूबल फाइबर, जिसकी वजह से cholesterol बॉडी में इतना ईजिली अब्जॉर्ब नहीं होता और cholesterol ज़्यादातर मोशन के रास्ते निकल जाता है, एक्सक्रीट हो जाता है, जिसकी वजह से cholesterol लेवल्स ब्लड में उतना नहीं बढ़ते हैं। ज़्यादातर दिन भर में पाँच से दस ग्राम अगर आप सोल्यूबल फाइबर एक दिन में अगर आप लेते हैं तो उसका cholesterol लोअरिंग इफेक्ट काफ़ी अच्छा रहता है। इवन अगर आप लोअर मात्रा में भी तीन ग्राम में भी लेते हैं तो भी आपको थोड़ा बेनिफिट ज़रूर मिलेगा, लेकिन ज़्यादा लेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। जितना ज़्यादा बने साग सब्जी आपको लेना चाहिए। साग सब्जी फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में वैसे फाइबर तो रहता ही है, लेकिन काफ़ी स्टडीज़ ने शो किया है कि आप अगर साग सब्जी ज़्यादा लेते हैं तो आपका ldl cholesterol लेवल लगभग सिक्स परसेंट तक आप रिड्यूस कर सकते हैं। जितना ज़्यादा कुछ एक स्टडीज़ ने भी शो किया है कि ज़्यादा अमाउंट ऑफ फ्रूट्स और वेजिटेबल लेने से दस साल में हार्ट अटैक या हार्ट प्रॉब्लम्स लेने का चांस लगभग सेवनटीन परसेंट तक रिड्यूस हो सकता है। अगेन मैं वही कहूँगा कि आप हंड्रेड परसेंट गारंटी एक्सपेक्ट मत करिए कि ये करने के बाद हमेशा के लिए सब ठीक हो जाएगा और फिर वो कभी करना नहीं पड़ेगा और कभी प्रॉब्लम नहीं आएगा, ऐसा नहीं होगा। हाँ ये है कि जब तक आप उसको मेंटेन करेंगे तब तक आपको डेफिनेटली फ़ायदा मिलेगा। जो ये डी आई पी diet वगैरह का कॉन्सेप्ट है वो यही है कि वो लोग बोलते हैं कि आप एक महीना लो और वो हमेशा के लिए क्योर हो जाएगा। वो हमेशा के लिए क्योर नहीं होगा, आपको diet मेंटेन करेंगे तो साग सब्जी वगैरह लेने से आपका उस टाइम पे cholesterol या शुगर या बीपी कम हो जाएगा। अगली जब आप थोड़े दिन के बाद उसको बंद कर देंगे तो फिर वो वापस हो जाएगा। तो वो diet से वो क्योर नहीं होने वाला है। diet क्योंकि उस diet में cholesterol कम है, क्योंकि उस diet में शुगर कम है, वो साग सब्जी है, उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स बहुत लो है, तो इसलिए बेसिकली उस टाइम पे शुगर और cholesterol वैल्यूज़ नहीं बढ़ेंगे, बीपी ज़्यादा नहीं बढ़ेगा। जब आप बंद कर दोगे तो अपने आप वो वापस बढ़ जाएगा, क्योंकि diet से इसका परमानेंट क्योर पॉसिबल नहीं है, एक्सरसाइज से भी परमानेंट क्योर पॉसिबल नहीं है। जब तक आप मेंटेन करोगे तब तक फ़ायदा होगा। नेक्स्ट है कि आप हर्ब्स और स्पाइसेस को ज़्यादा लें। इसमें बेसिकली अदरक, लहसुन और हल्दी, ये तीन चीज़ों को इफेक्टिव पाया गया है। इनको आप ज़्यादा साग सब्जी वगैरह में भी डाल सकते हैं, डायरेक्ट भी ले सकते हैं, कोई और चीज़ों में गार्निशिंग करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें थोड़ा एंटीऑक्सीडेंट्स भी रहता है जो कि आपके बॉडी में प्लाक्स वगैरह बनने को थोड़ा कम करता है। इसके अलावा दालचीनी है, लौंग है, मिंट है, पुदीना वगैरह है, ये सारी चीज़ों को भी आप ले सकते हैं। इसमें भी एंटीऑक्सीडेंट्स रहता है, तो ये भी आपको हार्ट अटैक और इस तरह की प्रॉब्लम से कुछ हद तक बचाएगा, लेकिन ऑब्वियसली ये पूरी तरह इफेक्टिव नहीं होते। लहसुन के बारे में काफ़ी लोग हमें कमेंट करते हैं, गार्लिक के बारे में, कि उसका एक क्लोव अगर लेते हो तो आपका cholesterol लेवल्स कम हो जाएगा। कुछ स्टडीज़ ने ये शो किया है कि लगभग नाइन परसेंट तक एलडीएल रिडक्शन आपको मिल सकता है। यानी अगर आपका मान लीजिए ldl cholesterol कट ऑफ से दस परसेंट बीस परसेंट ज़्यादा है तो आप इसको लेके उसे कट डाउन कर सकते हैं। जहाँ वैल्यूज़ बहुत ज़्यादा जाएंगी तो फिर उससे भरोसे कंट्रोल नहीं होगा।
नेक्स्ट है कि अनसैचुरेटेड फैट्स ज़्यादा लीजिए। अनसैचुरेटेड फैट्स बेसिकली लिक्विड होते हैं रूम टेम्परेचर में, क्योंकि ये आ, उसमें हाइड्रोजन एटम्स कंपेरेटिवली कम रहते हैं तो उनका आपस में कनेक्शन उतना स्ट्रॉन्ग नहीं रहता, तो रूम टेम्परेचर में फ्लूइड या लिक्विड फॉर्म में रहते हैं। ज़्यादातर ये ऑयल्स वगैरह जो हैं उसमें वो अनसैचुरेटेड रहते हैं और उसमें भी कुछ मोनो अनसैचुरेटेड और पॉली अनसैचुरेटेड फैट्स आते हैं, जैसे एवोकाडोज है, ऑलिव्स है, ये सब का जो ऑयल है या फैटी फिश और नट्स वगैरह में भी जो रहता है उसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स रहता है। तो ये अनसैचुरेटेड फैट्स आपका कंपेरेटिवली फैट रिडक्शन करने में और cholesterol रिडक्शन करने में मदद करेगा। बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, बहुत ज़्यादा दिन भर उसी को खाएं वैसा मत करिएगा, पर थोड़ा उसको अगर सब्सटीट्यूट करने के लिए यूज़ करेंगे तो अच्छा है। नेक्स्ट है कि ट्रांस फैट्स को avoid करिए। ट्रांस फैट्स जैसे डालडा जैसे प्रोडक्ट होते हैं जो हाइड्रोजनेटेड ऑयल्स होते हैं, ये सस्ते पड़ते हैं इसलिए काफ़ी लोग इसको यूज़ करते हैं। इसमें ऑक्सीडेटिव तत्व बहुत ज़्यादा होता है, cholesterol बहुत ज़्यादा बढ़ाता है, इसलिए काफ़ी जगह पे तो ये बैंड है। यूएस वगैरह में तो 2018 के बाद से ये बैंड है। अपने यहाँ पे बैंड नहीं है तो इसलिए ज़्यादातर लोग जो लोग स्नैक्स वगैरह बनाते हैं क्योंकि उनको सस्ता पड़ता है तो वो इसको काफ़ी यूज़ करते हैं। तो आपको जो भी फूड प्रोडक्ट्स आप ले रहे हो उसमें अगर हाइड्रोजनेटेड ऑयल्स लिखा है या पार्शियली हाइड्रोजनेटेड ऑयल्स लिखा है तो उसको आप ध्यान से लीजिए, वो उसको मत कंज्यूम करिए क्योंकि उसमें हाइड्रोजनेटेड ऑयल्स ज़्यादा होगा, ट्रांस फैट ज़्यादा होंगे तो वो फ़ायदा नहीं नुकसान करेगा, cholesterol वैल्यूज़ को बढ़ाएगा। नेक्स्ट है कि शुगर्स कंपेरेटिवली कम रखना है, आपको खाने में भी एक्स्ट्रा शुगर नहीं रखना है। और फ्रूट्स जिसमें फ्रक्टोज कंटेंट ज़्यादा होता है, ज़्यादातर हर मीठे फ्रूट में फ्रक्टोज कंटेंट ज़्यादा होता है, तो उसमें कंपेरेटिवली आपका फ्रक्टोज कंटेनिंग सिरप्स वगैरह भी जो लोग पीते हैं उसमें देखा गया है कि सत्रह परसेंट तक आपका ldl cholesterol level सिर्फ दो हफ्ते तक भी अगर आप इसको लेते हो तो बढ़ जाता है, और ऑब्वियसली कम करोगे तो उतना ही डिफरेंस आपका हो सकता है कम। तो इसलिए आप इसको कोई भी शुगर कंटेनिंग सिरप्स या शुगर कंटेनिंग ड्रिंक्स है या फ्रक्टोज कंटेनिंग ड्रिंक्स है उसको कम लें। और टोटल दिन भर का आपका डाइटरी कंजम्पशन जो है इसका वो दस पंद्रह परसेंट से भी कम रहना चाहिए। हालांकि बहुत ज़्यादा लोगों में ये बीस पच्चीस परसेंट तक डाइटरी जो कार्बोहाइड्रेट का कंजम्पशन है उसमें लगभग बीस से पच्चीस परसेंट शुगर का कंटेंट होता है, तो जितना कम लेंगे उतना अच्छा। नेक्स्ट है मेडिटेरियन बेस्ड diet लेना है। मेडिटेरियन बेस्ड diet जो है वो cholesterol कंटेनिंग पेशेंट्स और बीपी और शुगर के पेशेंट्स के लिए भी सबके लिए रिकमेंडेड है। इसमें बेसिकली वैसे ही है कि साग सब्जी ज़्यादा लेना है, ऑलिव ऑयल ज़्यादा लेना है, होल ग्रेन्स फिश ज़्यादा लेना है, और <laughs> डेयरी प्रोडक्ट्स में अगर लेना है तो लो फैट डेयरी प्रोडक्ट्स लेना है, रेड मीट avoid करना है, अल्कोहल को avoid करना है। तो इस तरह के पेशेंट्स में कंपेरेटिवली आपका ldl cholesterol भी लगभग टेन परसेंट तक रिडक्शन मिल सकता है और हार्ट अटैक या हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम्स होने का चांस भी लगभग फिफ्टी परसेंट तक रिडक्शन मिल सकता है चार साल तक अगर आप इसको कंटिन्यू कंज्यूम करते हैं तो। तो इसलिए ये जितना ज़्यादा आप फ्रूट बेस्ड diet लेंगे, वेजिटेबल्स लेंगे, साग सब्जी लेंगे, दालें वगैरह लेंगे, उस तरह आपको कंपेरेटिवली बेनिफिट होगा। सोल्यूबल फाइबर वाली चीज़ें जैसे कि एप्पल्स है, पियर्स है, हरी साग सब्जी है, दालें वगैरह, ये सब में सोल्यूबल फाइबर कंटेंट ज़्यादा होता है, तो इसमें आप इनको ज़्यादा लेंगे तो आपको कंपेरेटिवली ये आपके cholesterol कंटेंट को भी कम करेगा और कॉन्स्टिपेशन वगैरह का भी प्रॉब्लम जिनको है उनके लिए भी अच्छा है। नेक्स्ट है सोया प्रोटीन्स जो है, सोयाबीन में या सोया प्रोटीन्स जो रहते हैं वो टोफू वगैरह में भी अवेलेबल रहता है, सोयाबीन डायरेक्टली भी अवेलेबल है, आप उसको उसके क्रिस्टल्स को सब्जी वगैरह के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और डायरेक्टली भी उसको खा सकते हैं। अलग अलग फॉर्म्स में अवेलेबल है, उसका मिल्क अवेलेबल है, उसका प्रोटीन अवेलेबल है। तो उसमें आइसोफ्लेवोन्स होते हैं और प्रोटीन कंटेंट ज़्यादा होता है, तो बेसिकली ये बॉडी का एच डी एल cholesterol को थोड़ा बढ़ाता है, एल डी एल को कम करता है। तो सोयाबीन और उसका सोया मिल्क अगर आप लेते हैं तो ये cholesterol वाले पेशेंट्स के लिए अच्छा है, इसको एक्स्ट्रा आप ले सकते हैं अगर आपको cholesterol रिलेटेड प्रॉब्लम है तो। नेक्स्ट है <coughs> ग्रीन टी लेना। ग्रीन टी में बेसिकली उसको अलग तरह से बनाया जाता है, उसका ग्रीन टी अवेलेबल भी है, उसको स्पेशली ब्रू किया जाता है। एक माचा ग्रीन टी करके अवेलेबल है, उसके साथ कुछ स्पेसिफिक स्टडीज़ हैं जो ये शो करती है कि cholesterol लेवल को लगभग फाइव टू टेन परसेंट तक कम कर सकती है, यानी सेवन मिलीग्राम्स पर डेसीलीटर तक कम कर सकते हैं। और इसको ऑन एन एवरेज दिन भर में रिकमेंडेड ये है कि चार कप तक दिन भर में पीना चाहिए। हालांकि थोड़ा रिडक्शन अगर आप एक कप भी दिन भर में पियोगे तो आपको मिल जाएगा। इसके अलावा cholesterol रिड्यूसिंग सप्लीमेंट्स आते हैं, जैसे कि नाइसिन करके आता है। नाइसिन एक मल्टीविटामिन है, उसका सप्लीमेंट्स आता है। एक से छः ग्राम तक डेली नाइसिन अगर आप लेते हो तो आपका ldl cholesterol नाइनटीन परसेंट तक रिडक्शन होता है। पर नाइसिन के थोड़े साइड इफेक्ट्स हैं, इसलिए फ्लशिंग फेस का वगैरह ज़्यादा होता है, तो उसको थोड़ा देख के लेना चाहिए। मेडिसिन के रूप में बहुत कम इसको यूज़ करते हैं कि साइड इफेक्ट्स थोड़े ज़्यादा हैं इसके। इसके अलावा साइलियम करके हस्क आता है, वो बेसिकली एक फाइबर कंटेंट है जो कॉन्स्टिपेशन के लिए ज़्यादातर लोग यूज़ करते हैं, पर अगर cholesterol वाले पेशेंट्स भी इसको लेते हैं तो उनका फाइबर कंटेंट बॉडी का इंप्रूव होता है और उनका cholesterol लेवल्स भी कम होता है। इसके अलावा एल कार्निटीन जो हार्ट फेलियर में भी यूज़ करते हैं, वो अगर cholesterol वाले पेशेंट्स भी ले रहे हैं और टू ग्राम्स पर डे तक ले रहे हैं तो उनका cholesterol लेवल्स कुछ हद तक कम करने में मदद मिलेगा। इसके अलावा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपकी फैमिली हिस्ट्री में अगर कोई भी हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम है, जैसे कि बीपी, शुगर, cholesterol है, एथेरोस्क्लेरोसिस का प्रॉब्लम है, हार्ट अटैक के प्रॉब्लम है, कोई मेटाबॉलिक सिंड्रोम वगैरह है, तो आपको उसका ध्यान रखना है। और वैसे लोग को ज़्यादा सतर्क रहने की ज़रूरत है। जितना ज़्यादा रिस्क फैक्टर्स है उतना ldl cholesterol का कट ऑफ आपका लोअर रहेगा, उतना ज़्यादा अग्रेसिवली आपको उसको फॉलो करना है, उतना ज़्यादा अग्रेसिवली आपको cholesterol को रिड्यूस करना है। जिन लोग को इस तरह के रिस्क फैक्टर्स नहीं है, फैमिली हिस्ट्री वगैरह नहीं है, खुद को भी इस तरह की बीमारियां नहीं है, उनका थोड़ा आप रिलैक्स रह के cholesterol मेंटेन कर सकते हैं, उनका एलडीएल का कट ऑफ थोड़ा ज़्यादा लेवल पे भी मेंटेन कर सकते हैं। पर जिनको रिस्क फैक्टर ज़्यादा है उसमें आपको एलडीएल लेवल्स को और अच्छे से और ज़्यादा स्ट्रांगली रिस्ट्रिक्ट करके रखना पड़ेगा। इसके अलावा बॉडी वेट को मेंटेन करिए, रेगुलर बेसिस पे एक्सरसाइज कीजिए। रेगुलर बेस पे एक्सरसाइज करने से आपका वजन कम होगा, आपका cholesterol लेवल्स कम होगा, आपका डायबिटीज़ कम होगा, ब्लड प्रेशर कम होगा, ओवरऑल हार्ट अटैक और इस तरह के प्रॉब्लम्स आने का चांस काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। तो आपको बॉडी वेट अच्छे से मेंटेन करना है और वजन बढ़ने नहीं देना है, रेगुलर एक्सरसाइज करना है। ये एकमात्र <coughs> सबसे आसान तरीका है हार्ट अटैक और इस तरह की प्रॉब्लम्स का रिस्क को कम करने का। तो हर आदमी को एक्सरसाइज तो करना ही है।
नेक्स्ट है कि कोई भी चीज़ अगर आप ले रहे हो तो उसमें कितना सैचुरेटेड फैट्स है, कितना उसमें ट्रांस फैट्स है, कितना प्रोडक्ट्स में आ, किस तरह के ऑयल्स हैं, उसका ज़रूर आपको न्यूट्रिशन का जो लेबल है उसको पढ़ना चाहिए। अपने इंडिया में एक थोड़ा सा ये है कि स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस इतने नहीं है, तो इसलिए हर फूड प्रोडक्ट में ये लिखना कंपलसरी नहीं है। ज़्यादातर जो ओपन मार्केट में मिलती है ऑब्वियसली उसमें तो ये सब चीज़ें मेंशन नहीं मिलती हैं, पर फिर भी जो पैक्ड मटेरियल मिलता है उनका कंटेंट को ज़रूर पढ़िए, तो आपको एक बेसिक आइडिया हो जाएगा कि आ, उसमें क्या क्या कॉन्स्टिट्यूएंट है, तो उसके बेसिस पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपको क्या लेने की ज़रूरत है। जहाँ तक पॉसिबल हो सैचुरेटेड फैट्स को कम रखिए, अनसैचुरेटेड फैट्स जैसे कि एवोकाडो ऑयल है, कैनोला ऑयल है, ऑलिव ऑयल है, इनको ज़्यादा रखिए। सैचुरेटेड फैट्स जैसे बटर है और कोकोनट ऑयल है, इस सबको मत लीजिए। कोकोनट ऑयल के बारे में काफ़ी लोग कंट्रोवर्सी रखते हैं, साउथ इंडियंस अपने ज़्यादातर खाने में उसको यूज़ करते हैं, वो मानते हैं अच्छा है, लेकिन जितना डेटा मैंने देखा है वो ज़्यादातर यही बोलता है कि वो अच्छा नहीं है। 92% सैचुरेटेड फैट्स होता है, तो इसलिए एटलीस्ट मैं तो रिकमेंड नहीं करता। जो लोग लेना चाहते हैं वो अपनी रिस्क पर ले सकते हैं। नेक्स्ट है, आपको स्मोकिंग बंद करना चाहिए, अल्कोहल बंद करना चाहिए। स्मोकिंग और अल्कोहल दोनों ही cholesterol वाले पेशेंट्स के लिए अच्छे नहीं हैं। इवन अगर जो पेशेंट्स <coughs> सेकेंड हैंड स्मोक भी इनहेल कर रहे हैं, यानी कोई और स्मोक करता है वो उनके पास रहते हैं, वैसे लोग को भी स्मोकिंग से फ़र्क पड़ता है। तो आपको स्मोकिंग करने वाले एनवायरनमेंट से भी बचना है और ख़ुद भी स्मोकिंग नहीं करना है। और ऑब्वियसली ये सब चीज़ों से अगर आपका कंट्रोल नहीं हो रहा है, सिक्स मंथ्स तक आपने ट्राई कर लिया, कंट्रोल नहीं हो रहा है, या कट ऑफ लेवल से आपका वैल्यूज़ बहुत ज़्यादा हैं, तो आपको फिर मेडिसिन लेनी है। एलडीएल के लिए सबसे अच्छी मेडिसिन स्टैटिन्स है, ट्राइग्लिसराइड के लिए सबसे अच्छी मेडिसिन फाइब्रेट्स है, एचडीएल के लिए सबसे अच्छी मेडिसिन ज़्यादातर अभी स्टैटिन्स को ही यूज़ करते हैं। नाइसिन वैसे बहुत ज़्यादा अच्छी मेडिसिन है, पर नाइसिन के साइड इफेक्ट्स ज़्यादा होने की वजह से उसको ज़्यादातर यूज़ नहीं करते हैं, तो उसमें भी आप फिब्रेट्स और स्टैटिन्स को ही ज़्यादातर यूज़ करते हैं। इनफैक्ट अगर किसी को ट्राइग्लिसराइड का भी प्रॉब्लम हो तो ज़्यादातर केस में स्टैटिन्स को ही प्रेफर करते हैं, क्योंकि स्टैटिन्स डायरेक्टली भले उतना अच्छे से ट्राइग्लिसराइड्स को कम नहीं करती है, लेकिन उसका फिर भी काफ़ी डिसेंट इफेक्ट है। पर प्लाक स्टेबलाइजेशन और हार्ट अटैक रिडक्शन के मामले में स्टैटिन्स का इतना ज़्यादा एडिशनल बेनिफिट है कि जो बाकी कोई भी प्रोडक्ट्स मैच नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए अगर आपको <coughs> ये सब ट्राइग्लिसराइड रिलेटेड प्रॉब्लम है और साथ में अगर आपको एलडीएल ज़्यादा है तो डेफिनेटली आपको स्टैटिन्स ही प्रेफर करना है। अगर सिर्फ और सिर्फ ट्राइग्लिसराइड ज़्यादा है और एचडीएल भी नॉर्मल है, एलडीएल कम है, तो फिर आपको फिब्रेट्स लेना पड़ेगा। अगर एलडीएल लेवल आपका कम नहीं हो रहा है आइसोलेटेड स्टैटिन लेने से या स्टैटिन सूट नहीं हो रही है, तो एजेटिमाइब एजेटिमाइब और बेम्पेडोइक एसिड ये ले सकते हैं। दोनों के बारे में ही मैंने सेपरेट वीडियो किया जो कि आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। ये दोनों एडिशनल प्रोडक्ट्स हैं जो एलडीएल लेवल्स को कम करते हैं, काम करने का तरीका अलग है। इनको आप स्टैटिन्स के साथ भी यूज़ कर सकते हैं, cholesterol रिड्यूस करने में मदद करेगा। तो आज के टॉपिक में हमने cholesterol रिडक्शन कर, आ, करने के संबंधित टिप्स और ट्रिक्स के बारे में बात की। यदि इस टॉपिक को संबंधित आपके कोई कमेंट्स, कोई सजेशन है, कोई और टॉपिक्स पर आपको वीडियोस चाहिए या कोई और पेशेंट रिलेटेड क्वेरीज है, तो नीचे कमेंट सेक्शन में उनके बारे में आप लिख सकते हैं। मैं उन्हें डिस्कस करके आंसर करने का प्रयास करूंगा। आपके टॉपिक्स पर हम वीडियोस बनाने का भी प्रयास करेंगे।
अंत में मैं Dr Navin Agrawal तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने इस टॉपिक को एंड तक देखा। जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं उन्हें रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसा करने से चैनल को कंटिन्यू करने के लिए हमें मोटिवेशन और इंस्पिरेशन मिलती है। और जब भी हम कोई नया कंटेंट अपलोड करते हैं या यूट्यूब लाइव का कोई सेशन करते हैं तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाता है, आप उसका बेनिफिट ले सकते हैं। Thank you.